रायसेन बेगमगंज से हमारे संवाददाता Sharad Sharma की रिपोर्ट। सागर भोपाल रोड बंद। रायसेन जिले के बेगमगंज सिलवानी से मूसलाधार बारिश से नदी नाले उफान पर हैं। बेगमगंज का पराश्री नाले पर उफान से भोपाल सागर का टूटा सड़क संपर्क। बरगी बांध के खोले जाने हैं पहले नर्मदा घाटों को किया गया अलर्ट जारी। रायसेन जिले के बेगमगंज सिलवानी क्षेत्र में सीजन की सबसे ज्यादा हुई मूसलाधार बारिश से नदी नालों में उफान आ गया। बेगमगंज और उसके आसपास के क्षेत्रों में सोमवार की शाम चार बजे से बारिश का सिलसिला जारी है। इस सीजन में सबसे मूसलाधार बारिश से बेगमगंज के पराश्री नाले में पुल के ऊपर बाढ़ का पानी होने से भोपाल का सागर का सड़क संपर्क टूट गया और सुरक्षा की दृष्टि से पुलिस कर्मियों को तैनात कर दिया गया है। बेगमगंज में करीब 12 घंटे से अधिक समय की जारी मूसलाधार बारिश से निचली बस्तियों में पानी ही पानी नजर आ रहा है। वहीं सिलवानी क्षेत्र में हुई बारिश की वजह से नदी नाले उफान पर है। ग्राम पंचायत चैनपुरा का नाला पुलिया से करीब आठ फीट ऊपर बहने से कई गांव का सड़क संपर्क टूट गया है। रायसेन जिले के इलाके में मानसून का पहला सिस्टम इतना सक्रिय हुआ कि बारिश का दौर जारी है। जहां बारिश होने से किसानों के चेहरों पर चमक आई, धान की फसल व बारिश ने नया जीवन किसानों को दिया है। और रायसेन जिले के साथ साथ आसपास के जिले में भी बारिश का दौर जारी है। वहीं जबलपुर के बरगी बांध के गेट खोले जाने से पहले नर्मदा किनारे बसे गांव के प्रशासन ने किया है अलर्ट। मूसलाधार बारिश के चलते परासरी नाले का सड़क संपर्क टूटा। भोपाल का सागर से सड़क संपर्क टूट चुका है। बेगमगंज के परासरी नदी के पुल पर आया पानी, पुल के दोनों तरफ लगी वाहनों की लंबी लंबी कतार। इस साल के पहली बार टूटा है सागर का भोपाल से सड़क संपर्क। जान जोखिम में डालकर पुल पार कर रहे हैं लोग, पुलिया का नहीं है कोई व्यवस्था। करीब दो घंटे बाद से बंद है सागर भोपाल। बेगमगंज से हमारे संवाददाता Sharad Sharma की रिपोर्ट। सुबह व शाम हुई बारिश, बारिश की कमी से जूझ रहे किसानों को सोमवार की सुबह खुशी बनकर आई सामने। करीब एक घंटे तक झमाझम बारिश हुई। वहीं दोपहर में तेज धूप और शाम को साढ़े पांच बजे अचानक फिर आसमान पर बादल छाए और झमाझम बारिश का दौर शुरू हो गया, जिससे किसानों को राहत की सांस ली। पहला मौका है जब अभी तक नदी का एक भी पूर नहीं निकला था, कई नाले भी अभी भरे भी नहीं थे। शाम तक चली बारिश से शाम के समय बारिश शुरू हुई, उस समय लग रहा था कि नदी नाले में तेजी की धारा चलने लगी है। तीन घंटे से ज्यादा लगातार बारिश से चारों ओर पानी ही पानी हो गया। मुख्य मार्ग सागर भोपाल ब्लॉक के सामने काफी लंबे इलाके में पानी फैल गया वाहनों को निकलने में परेशानी हुई। वहीं ब्लॉक परिसर में रखी गुमठी नुमा दुकानों में पानी भर गया तो डीडी कॉलोनी में टावर के पास करीब ढाई फीट पानी भरा होने से लोगों के घरों तक अंदर जाना दुश्वार हो गया था। ब्लॉक परिसर में तालाब जैसा नजारा दिखाई देने लगा था। एसबीआई कॉलोनी, रामनगर, श्यामनगर की सड़कों में पानी ही पानी बहता नजर आ रहा था और चल समारोह मार्ग पर आधे से अधिक हिस्सा जलमग्न हो गया था। सागर मल की पुलिया के नीचे पक्का फाटक तक, वहां कबीर चौराहे पर भी सड़कों पर सिर्फ पानी का सैलाब नजर आ रहा था। अभी भी बारिश का दौर जारी है। यदि इसी तरीके से बारिश होती रही तो नदी नाले उफान पर आएंगे और देर रात तक पलकमती पुल के ऊपर से, पुलिया के ऊपर से पानी बहता रहा। लंबी लंबी लाइनें लगी रही वाहनों की। बेगमगंज से हमारे संवाददाता Sharad Sharma की रिपोर्ट।